सब्सक्राइब कीजिए HiTech Hindi Technology चैनल को और बेल आइकन को दबाइए ताकि आप भी कुछ नया नया सीख सके। नमस्कार दोस्तों, केम छो? मैं BHargav Patel HiTech में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं fake strike के बारे में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर strike दो प्रकार के होते हैं, आप लोग जानते ही। एक होता है copyright strike, दूसरा होता है community guidelines strike. जब दोस्तों आप किसी का कंटेंट कॉपी करते हो और अपने वीडियो में लगाते हो तो आपको मिल सकता है copyright strike. दोस्तों दूसरा होता है वो होता है community guidelines strike. YouTube के बनाए गए टर्म्स एंड कंडीशंस को जब आप वायोलेट करते हो, यानी कि फॉलो नहीं करते हो और गलती करते हो, बाय मिस्टेक हो जाता है, कुछ भी करके वायोलेशन होता है youtube के टर्म्स एंड कंडीशंस को, तब आपको जो है community guidelines strike मिल सकता है। दोस्तों इस प्रकार के जो है वो एक केस हो जाता है कि आपको strike मिलता है, वो तो आपने गलती किया इसका आपको strike मिलता है। लेकिन दोस्तों आजकल बहुत सारे ऐसे केसेस सामने आ रहे हैं जो कि बता रहे हैं कि हमने जो है किसी का कंटेंट कॉपी नहीं किया है, ठीक है, हमने किसी का कंटेंट कॉपी नहीं किया है, हमने कुछ भी वायलेट नहीं किया है, हमने जो है youtube के टर्म्स एंड कंडीशंस के हिसाब से ही सब कुछ हमारे videos में है, फिर भी हमें strike मिल चुका है। अब दोस्तों ऐसा सिचुएशन खड़ा हो जाता है, तब जो यूट्यूबर होता है, क्रिएटर होता है, वो सोचता है कि मैंने तो कोई गलती ही नहीं की है, मेरे वीडियो में किसी का कॉपी कंटेंट नहीं है, जो भी बनाया हुआ है मेरा खुद का है, फिर भी मुझे strike मिल चुका है। तो दोस्तों ऐसे सिचुएशन में जब वो समझ नहीं पाता है कि ये किस प्रकार का strike मुझे मिला है या फिर कैसे मिला है, तो वो समझ लेता है कि ये मुझे fake strike मिला है। अब दोस्तों fake strike जब आपको मिलता है, जी हाँ आपको मिल सकता है, जब आपको fake strike मिलता है तो ज़्यादा चांसेस वो होता है कि आपको कम्युनिटी गाइडलाइंस का strike मिलेगा, क्योंकि दोस्तों copyright strike तब ही मिलता है जब आप किसी का कॉपी करते हो कंटेंट, ठीक है। आप जब किसी का कंटेंट कॉपी करते हो तभी आपको चांस होता है कि copyright strike मिल सकता है। लेकिन जब fake strike की बात करते हैं दोस्तों, तो fake strike ज्यादातर चांस होता है कि community guidelines का strike मिले। वो क्यों होता है वो पहले समझ लेते हैं दोस्तों। आप लोग सोचते हैं कि हमने वीडियो बनाया है, पूरी तरह पूरी तरह से हमारा खुद का वीडियो है, क्रिएशन है और किसी का कंटेंट कॉपी नहीं किया है, फिर भी हमें strike मिल चुका है, ठीक है। दूसरी बात दोस्तों, आप क्रिएटर ये सोचते हो कि हमने जो है वीडियो के अंदर कुछ ऐसा बोला नहीं है, कुछ ऐसा दिखाया भी नहीं है जो कि वायोलेट करता हो youtube के टर्म्स एंड कंडीशंस को। बिल्कुल आप सही हो सकते हो दोस्तों, आप सही भी हो, फिर भी आपको शायद मिल सकता है community guidelines strike या फिर आपको मिला ही होगा। तो सोचते होगे कि ये जो है fake strike है। अब दोस्तों इसके पीछे रीजन बता देता हूं। अगर आप जो है youtube के टर्म्स एंड कंडीशंस को पढ़ते हो, ठीक है, टर्म्स एंड कंडीशंस के अंदर लिखा हुआ होता है, youtube के community guideline terms and condition जो बनाया गया है उसके अंदर लिखा हुआ है कि आप जो है वीडियो के अंदर कुछ भी वायलेशन करते हो, जैसे कि nudity बताते हो, सेक्सुअली कंटेंट बता रहे हो, या फिर जो है एडल्ट कंटेंट बता रहे हो, किसी का मर्डर बता रहे हो, खून बता रहे हो, ठीक है, ऐसा कुछ जो है सेंसर कंटेंट आप दिखा रहे हो, ठीक है, इस तरीके से कंटेंट होता है तो आपको जो है youtube को इन्फॉर्म करना होता है। अगर वो नहीं करते हो तो youtube मान लेता है कि आपने जो है वायोलेशन किया है और ऐसे कंटेंट जो है youtube पर अलाउड नहीं है, ठीक है। तो ऐसे सेंसिटिव कंटेंट youtube पर अलाउड नहीं होते हैं, तब जाकर आपको जो है कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक मिल सकता है दोस्तों। लेकिन दोस्तों कुछ ऐसे केसेस होते हैं जो कि खुद का टेक्निकल वीडियो होता है, कुकिंग वीडियो होता है, ब्यूटी रिलेटेड होता है, उसमें तो ऐसा कुछ होने वाला ही नहीं है, ठीक है। फिर भी आपको fake strike मिल सकता है। फेक तो नहीं कहेंगे, वो एक्चुअली रियल ही जेन्युइन ही स्ट्राइक होता है। तो दोस्तों टर्म्स एंड कंडीशंस के अंदर यह भी लिखा हुआ होता है कि आपको जो है वायोलेशन नहीं करना है वीडियो की, वीडियो के जरिए, ठीक है। वीडियो के जरिए तो आपको वायोलेशन नहीं करना है, लेकिन दोस्तों जब आप टाइटल लिखते हो, ठीक है, याद रखिएगा, टाइटल लिखते हो, डिस्क्रिप्शन लिखते हो और टेक्स्ट, दोस्तों ये तीन चीज जो है ये बर्बाद कर सकता है आपकी चैनल को। क्योंकि दोस्तों कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि अच्छा अट्रैक्टिव टाइटल, डिस्क्रिप्शन और जो है टेक्स्ट और थंबनेल, दोस्तों ये चार चीज जो है इसको ध्यान रखिएगा, ये इसके अंदर भी आप वायोलेशन करते हो, ठीक है। आपको तो ऐसा लगेगा कि मैं इस तरीके से थंबनेल लगा दूं तो व्यूज बढ़ेंगे, ठीक है, क्लिक बेटिंग वाला, या फिर मैं इस तरीके से टाइटल रख दूं तो व्यूज बढ़ेंगे, लोग देखना चाहेंगे, या फिर डिस्क्रिप्शन में कुछ ऐसा ही लिख दूं कि मेरा वीडियो रैंक कर जाए, या फिर टैग्स ऐसे रैंकिंग वाले लाकर रख दूं तो मेरा वीडियोस रैंक कर जाए। आजकल दोस्तों कैसा हो रहा है कि youtube का अल्गोरिज्म जो होता है वो इंप्रूव हो चुका है। इंप्रूव किस तरीके से, तो दोस्तों वो क्या करता है कि कीवर्ड को मैच करता है। जी हाँ, आप जो है कीवर्ड लिखते हो टाइटल के अंदर, कीवर्ड लिखते हो डिस्क्रिप्शन के अंदर और कीवर्ड लिखते हो टैग्स के अंदर। तो दोस्तों youtube का एल्गोरिथम कुछ कीवर्ड्स जो कि एग्जाम्पल के रूप में होते हैं, free download, hacking, life hacks, ऐसे कुछ जो होते हैं हैकिंग के रिलेटेड, डाउनलोड के related, free movie, unlimited, free, ऐसे ऐसे जो भी कीवर्ड्स होते हैं, ठीक है, ये सब कीवर्ड्स जो है youtube ने जो है रेड हाईलाइट के हाईलाइट कर रखे हैं। यानी कि आपने गलती से भी अपने डिस्क्रिप्शन में ऐसे कुछ कीवर्ड्स डाल रखे हैं कि फ्री डाउनलोड या फिर सॉफ्टवेयर के इस क्रैक मिलेगा आपको, पैच मिलेगा, इस तरीके से फुल वर्जन डाउनलोड करें, फुल मूवी देखें, या फिर जो है फ्री लाइफ या फिर फ्री ट्रिक्स, इस तरीके से ऐसे कुछ कीवर्ड्स होते हैं। तो इस ट्रिक्स या फिर ऐसे कीवर्ड्स जो होते हैं इनके ऊपर आपको कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक मिल सकता है। अब दोस्तों सोचो कि आपने कुछ इस तरीके से डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ होता है, आपका वीडियो एकदम जेन्युइन है, ठीक है, आपका वीडियो सही ही है, आप सही लोगों को समझा रहे हो, और दोस्तों वीडियो जो है इंडियन नेटिव लैंग्वेज में, इंग्लिश को छोड़ दो, क्योंकि हम जो है इंडियन लोग होते हैं ज़्यादातर Hindi, तमिल, बांग्ला ऐसे ही लैंग्वेज में जो है वीडियोस बनाते रहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों सपोज कि आपका Hindi में वीडियो है, ठीक है, और आपने इस तरीके से अच्छे वीडियो बनाए हुआ है ट्रिक के बारे में या फिर किसी सॉफ्टवेयर के बारे में या फिर क्रैकिंग के बारे में, हालांकि क्रैकिंग व्रेकिंग हैकिंग सब कुछ वो कंटेंट अलाउड नहीं करता है, वो अगेंस्ट ही है, लेकिन आपने कुछ इस तरीके से कंटेंट बनाया हुआ है, खुद का कंटेंट है, तो आपको कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक नहीं मिलना चाहिए, लेकिन मिलेगा क्योंकि आपने डिस्क्रिप्शन में भी लिखा होगा कि फ्री डाउनलोड ऐसे करे, क्रैकिंग टूल या फिर पेज रिलेटेड ट्रिक्स या फिर कुछ भी आपने लिखा होगा जो कि कीवर्ड्स youtube ने youtube के एल्गोरिथम के अंदर होता है वो मैच कर जाता है, ठीक है। जब वो मैच कर जाता है आपके डिस्क्रिप्शन का, टेक्स्ट का या फिर टाइटल या फिर थंबनेल के अंदर जो भी टेक्स्ट होता है वो जो है आप youtube का एल्गोरिथम एनालिसिस कर लेता है और मैच हो जाता है, तो आपको जो है Community Guidelines strike मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पर मैंने बात की इंडियन नेटिव लैंग्वेज की। जब आपको एक strike मिलता है, ठीक है, तो आपको लगता है कि ये fake strike है और आप रिपोर्ट करते हो, ठीक है, आप अपील करते हो कि ये तो मेरा सही वीडियो है, मुझे strike नहीं मिलना चाहिए था। तो youtube के जो एम्प्लॉय होते हैं वो कौन होते हैं? वो गोरे गोरे लोग होते हैं, वो Hindi नहीं समझते हैं यार। तो क्या क्या होता क्या है ये समझ लो पहले कि दोस्तों आपका इंग्लिश का वीडियो है तो समझ लेते हैं कि वो जब review करेंगे आपके वीडियो का तो उन लोगों को पता चलेगा अच्छी तरीके से कि किस प्रकार का ये वीडियो है, क्या कहना चाहते हैं, आपका जो है इसके पीछे रीजन क्या है, कि आप क्या लोगों को समझाना चाहते हो, क्या सर्व कर रहे हो वीडियो के जरिए। लेकिन दोस्तों Hindi, बांग्ला, तमिल ऐसी लैंग्वेज होती है तो वो लोग तो समझते नहीं है। वो लोग क्या देखते हैं, पूरा वीडियो देख लेते हैं सिर्फ, ठीक है। अब पूरा का पूरा वीडियो देख लिया तो लगता है आपका खुद का है, लेकिन लैंग्वेज वो तो ट्रांसलेट करने बैठेंगे नहीं, क्योंकि वहां तो हजारों रिक्वेस्ट पेंडिंग में होंगी, तो सबके review देखेंगे, लेकिन तुरंत ही वो पास या फिर नोट पास कर देते हैं। फिर डिस्क्रिप्शन में भी देख लेते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में तो आपने ऐसा ही लिखा होगा कि फ्री डाउनलोड, फिर क्रैकिंग, या फिर जिस प्रकार से आपने कुछ ऐसे कीवर्ड्स यूज कर रखे होंगे जो कि मैच होते होंगे youtube के हाईलाइटेड कीवर्ड्स के साथ। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको जो है फेक Community Guidelines strike मिल सकता है। इसको हम फेक नहीं कहेंगे, इसको जेन्युइन ही कहेंगे, लेकिन कुछ यूट्यूबर्स को, कुछ क्रिएटर्स को शायद पता ना हो कि कीवर्ड्स डिस्क्रिप्शन में लिखने पर भी या फिर टाइटल में लिखने पर भी या फिर टेक्स्ट में भी ऐसे free download, free watch movies, ऐसे ऐसे जो कीवर्ड्स होते हैं, ठीक है, ऐसे लिखने पर भी हमें strike मिल सकता है। या फिर ये न्यू ट्रिक्स, हैकिंग और वो सब जो होता है वो अलाउड नहीं है, ठीक है। तो आपका वीडियो खुद का हो लेकिन इस प्रकार से आपने लिखा हुआ होगा तब भी आपको चांस रहता है कि आपको जो है strike मिल सकता है। तो दोस्तों याद रखिएगा कि आप जब भी फ्यूचर में वीडियो अपलोड करें तो टाइटल में, डिस्क्रिप्शन में और टेक्स्ट में ध्यान रखिएगा कि कुछ इस तरीके से hacking waking, tricks व्रिक्स, free download, watch free download, ये वो टोरेंट वोरेंट वो सब मत लिखिए, ठीक है। आपको ज़रूरत है तो आप ज़रूरत के हिसाब से लिखिए, लेकिन दोस्तों इसका spam मत कर दीजिएगा, क्योंकि इस तरह करते वक्त आपको जो है strike मिल सकता है।
तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगा। वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिए दोस्तों, और हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर मैं इसी तरीके से नए नए videos लाता रहता हूँ। और तब तक के लिए आओ जो।